नमस्कार दोस्तों, UP PCS prelims previous year questions की इस सीरीज में मैं प्रशांत आप सबका स्वागत करता हूं। इस सीरीज का ये मेरा दूसरा लेक्चर है। इस सीरीज का पहला लेक्चर ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड किया जा चुका है, जिसे अभी तक अगर आपने ना देखा हो तो आप इस चैनल पे चले जाइए, वहां पर आपको UP PCS Prelims 2023 के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट में वो लेक्चर लगा हुआ है, तो वहां जाकर के आप उन्हें देख सकते हैं। तो अभी तक हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की इस सीरीज में Modern history से जुड़े हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखा, जिसमें हमने डिस्कस किया 2011 से लेकर के 2013 तक के प्रश्नों को, और बड़े विस्तार से हमने एक-एक प्रश्न को डिस्कस किया। तो अब हम आगे बढ़ेंगे और 2014 से अपनी यात्रा को प्रारंभ करेंगे। 2014 में Modern history से खूब सारे प्रश्न पूछे गए, और खूब का अर्थ है कुल 22 प्रश्न पूछे गए। इस हिसाब से आप देखें तो ये जो सब्जेक्ट है Modern history, ये बेहद महत्वपूर्ण है, इसलिए इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से देखने की आवश्यकता है। सभी प्रश्नों को मेरे साथ पढ़ने, उन्हें सॉल्व करने और कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिखने की आवश्यकता है। साथ ही साथ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए सीधे हम आज की क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि UP PCS Prelims 2023 के लिए Decode Exam की ओर से एक Test Series लॉन्च की गई है और ये बेहद विस्तारित Test Series है, जिसमें कि आपको मिलता है 10 फुल टेस्ट। फुल टेस्ट का मतलब है जैसा एक्चुअल examination में पेपर आता है उस तरह का ये टेस्ट होगा। इसमें कुल 150 क्वेश्चंस होंगे, तो ऐसे 10 टेस्ट आपको मिलेंगे जो कि फुल टेस्ट होंगे। इसके अलावा 14 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे। ऐसे सब्जेक्ट जिनसे खूब सारे प्रश्न पूछे जाते हैं उनसे दो-दो टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो Indian Polity से 2 टेस्ट होगा, Science से 2 टेस्ट होगा, Geography से 2 टेस्ट होगा, History से 2 टेस्ट होगा। तो इस तरह से, और Environment और Ecology से एक टेस्ट होगा, जनगणना से एक टेस्ट होगा, एग्रीकल्चर से एक टेस्ट होगा। इस तरह से 14 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है, 10 फुल टेस्ट है। चूंकि current affairs की बहुत महत्ता है तो फुल टेस्ट में तो current affairs के 30, 35, 40 क्वेश्चन रहेंगे ही। इसके अतिरिक्त 5 current affairs के भी टेस्ट होंगे और 5 टेस्ट CSAT के होंगे। ठीक है, तो कुल 34 टेस्ट होंगे। बहुत अच्छे प्रकार से इस Test Series को बनाया गया है और Decode Exam को उसकी Test Series के लिए जाना जाता है। आप में से बहुत सारे लोग ये बात जानते हैं। तो अगर आप इस Test Series से जुड़ना चाहते हैं तो आप nine five zero six seven four two five four six पर हमें व्हाट्सअप कर दीजिए UPPCS 2023 लिख करके। ठीक है, तो वहाँ सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी। चलिए, तो ये बात हुई टेस्ट की। अब सीधे हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक 2013 तक के प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है। अब उससे आगे बढ़ेंगे तो 2014 में UP PCS Prelims में जो क्वेश्चन आए हैं उन्हें अब हम डिस्कस करेंगे। तो आपको प्रश्न दिख रहा है मेरे साथ, इन प्रश्नों को पढ़ते हुए, इन्हें सॉल्व करते हुए, कमेंट बॉक्स में अपना उत्तर लिखते हुए आप आगे बढ़ेंगे। चलिए पहले प्रश्न को हम देखते हैं। बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? A sir Andrew Fraser, H H Risley, Brodrick और एटी अरुंडेल। तो बंगाल विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर था सर एंड्रयूज फ्रेजर। और भारत का गवर्नर जनरल कौन था बंगाल विभाजन के समय? तो वो था लॉर्ड कर्जन। तो लॉर्ड कर्जन भारत का गवर्नर जनरल था जब बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ। और लेफ्टिनेंट गवर्नर बंगाल का जो था वो था सर एंड्रयूज फ्रेजर। तो बंगाल विभाजन से जुड़े हुए कुछ और तथ्यों को हम देखते हैं, ठीक है। तो देखिए, बंगाल विभाजन का प्रस्ताव बंगाल के तत्कालीन लेफ्टिनेंट गवर्नर एंड्रयू फ्रेजर ने 1903 में रखा, जो विलियम बर्ड के दिमाग की उपज थी। और जैसा कि मैंने आपको पूर्व में भी बताया कि लॉर्ड कर्जन ने कहा कि चूंकि ये बड़ा प्रशासनिक क्षेत्र है और बड़ी जनसंख्या है, इसलिए बंगाल का हम विभाजन कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे कारण और बहुत सारे थे, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न, ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविंसन जुड़े थे ए असहयोग आंदोलन से, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन से, सी स्वदेशी आंदोलन से और डी भारत छोड़ो आंदोलन से। तो ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविंसन जुड़े थे स्वदेशी आंदोलन 1905 से। तो 34 का जो हमारा उत्तर है वो है सी। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? A Shaukat Ali, B Mohammad Ali, C Maulana A K Azad और डी एम ए अंसारी। तो 1 अगस्त 1920 का दिन भारतीयों के लिए बड़ा उत्साह का दिन था, क्योंकि महात्मा गांधी ने इसी दिन को असहयोग आंदोलन के प्रारंभ होने के दिन के रूप में चुना था। यानी 1 अगस्त 1920 को भारत में असहयोग आंदोलन का प्रारंभ हुआ। लेकिन ये उत्साह का दिन, ये हर्ष का दिन तब दुख में तब्दील हो गया जब ये पता चला कि भारत की उग्र और ओजस्वी वाणी रहे लोकमान्य तिलक का निधन हो गया। तो लोकमान्य तिलक का निधन असहयोग आंदोलन के प्रारंभ होने वाले दिन ही हुआ, यानी 1 अगस्त 1920 को ही हुआ। तो यहां प्रश्न पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी के साथ बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाने का किसने काम किया? तो अली बंधुओं में से शौकत अली ने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाने का कार्य किया। तो 35 का हमारा जो उत्तर है वो है ए, ठीक है। यहां पर यंग इंडिया में लोकमान्य तिलक शीर्षक से एक श्रद्धांजलि लेख महात्मा गांधी ने लिखा। उसमें उन्होंने क्या कहा, हो सकता है ऐसे कोटेशन देकर के भी आपसे पूछा जाए और ना भी पूछा जाए तो आगे जब इस चरण को आप पार कर लेंगे तो ये सारी चीजें आपके काम आएंगी। तो एक मिनट में हम पढ़ने का कार्य करेंगे, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने लिखा कि वे जनता के अभिन्न अंग थे, जनता पर जितना प्रभाव उनका था उतना हमारे युग के किसी व्यक्ति का नहीं था। निसंदेह वे जनता के आराध्य थे। लोकमान्य तिलक के लिए हजारों लोगों के लिए उनके शब्द ही कानून थे। उन्होंने जिस तन्मयता और आग्रह से स्वराज की अविरल गाथा सुनाई, उन्होंने ही कहा कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो जिस तन्मयता और आग्रह से स्वराज की अविरल गाथा सुनाई वैसा कोई नहीं कर पाया। वास्तव में हमारे बीच से एक महामानव चला गया, सिंह की आवाज सदा के लिए मौन हो गई, ठीक है। मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि श्री तिलक ने एक सैनिक की तरह देश की सेवा की और हिंदू मुस्लिम एकता को बनाए रखने में अहम भूमिका निभाई। हम जानते हैं कि जो लखनऊ पैक्ट हुआ था उसमें बेहद महत्वपूर्ण भूमिका लोकमान्य तिलक की थी, ठीक है। तो हिंदू मुस्लिम एकता को बनाए रखने में अहम भूमिका अदा की, उन्हीं की वजह से 1916 में लखनऊ समझौते को जमीन पर उतार पाना संभव हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे A M K Gandhi, B Albert West, C Mahadev Desai और डी मनसुख लाल नजर। तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे मनसुख लाल नजर। इंडियन ओपिनियन महात्मा गांधी द्वारा 1903 में दक्षिण अफ्रीका में प्रारंभ किया गया था और ये कुल चार भाषाओं में छपता था। पहला गुजराती, दूसरा हिंदी, तीसरा तमिल और चौथा अंग्रेजी, ठीक है। तो मनसुख लाल नजर इसके प्रथम संपादक थे। अगला, दादा भाई नौरोजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? तो कुल चार कथन दिए गए हैं, इसमें से एक असत्य कथन को हमें छांटना है। वह पहले भारतीय थे जो एल्फिंस्टन कॉलेज बंबई में गणित एवं भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए थे, तो ये सही है। वह पहले भारतीय थे जो एल्फिंस्टन कॉलेज बंबई में गणित एवं भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए थे। दूसरा, अठारह सौ बानवे में उन्हें ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक सदस्य निर्वाचित किया गया था, तो निश्चित रूप से ये दूसरे एशियाई थे जिन्हें ब्रिटिश पार्लियामेंट में सदस्यता मिली थी और इन्हें लिबरल पार्टी के टिकट पर भेजा गया था, यानी उदारवादी दल से, ठीक है। तो ये भी सत्य है। उन्होंने एक गुजराती पत्रिका रफ्त गोफ्तार का प्रारंभ किया था, तो निश्चित रूप से उन्होंने एक गुजराती पत्रिका रफ्त गोफ्तार का आरंभ किया था।
उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, तो नहीं, उन्होंने कुल तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। पहला तो कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की ही अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था अठारह सौ छियासी में। उसके बाद पुनः अठारह सौ तिरानवे में दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए और फाइनली 1906 में दादा भाई नौरोजी को कलकत्ता में अध्यक्षता मिली कांग्रेस की, और वो इस आधार पर मिली कि नरम दल और गरम दल, नरमपंथी और गरमपंथी दोनों अपना अपना अध्यक्ष बनाना चाहते थे और अंत में यह तय हुआ कि दोनों पक्ष दादा भाई नौरोजी के नाम पर सहमत हो जाएगा, क्योंकि उनका बहुत अधिक सम्मान सभी लोग कहते करते थे, उन्हें grand old man of India भी कहा गया, तो सभी लोग उनका सम्मान करते थे, इसलिए 1906 में उन्हें कलकत्ता के अधिवेशन में अध्यक्षता दी गई और यहीं पर स्वराज इसका जो है अध्यक्षीय संबोधन में उन्होंने उल्लेख किया। ठीक है, तो वो चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं थे, बल्कि उन्हों उन, वो तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। तो डी हमारा उत्तर है। ठीक है, चलिए अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। ए कलकत्ता अधिवेशन, बी सूरत अधिवेशन, सी कलकत्ता अधिवेशन और डी अमृतसर अधिवेशन। तो अमृतसर अधिवेशन 1919 जो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद हुआ था अमृतसर में ही 1919 में, वो अंतिम अधिवेशन था जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, क्योंकि उसके पश्चात 1 अगस्त 1920 को उनकी मृत्यु हो गई, तो ये उनका अंतिम अधिवेशन था। एक तथ्य और भी है कि इतने बड़े लीडर थे बाल गंगाधर तिलक, लेकिन वो कभी भी कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बन पाए। तो कभी भी बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं हो पाए। दूसरा, महात्मा गांधी ने अपनी निम्न पुस्तकों में किसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और बेस्या कहा है? ए सर्वोदय अथवा universal dawn, B an autobiography or the story of my experiment with truth, C Hind Swaraj और D the story of a Satyagrahi. तो महात्मा गांधी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज में ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और बेस्या कहा है। तो हिंद स्वराज महात्मा गांधी की एक पुस्तक है जिसे महात्मा गांधी ने 1909 में गुजराती भाषा में लिखा था। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था। ए जवाहरलाल नेहरू को, बी महात्मा गांधी को, सी सी आर दास को और डी फजलुल हक को। तो जलियांवाला बाग, बाग नरसंहार ने पूरे देश को स्तब्ध करके रख दिया। जनरल डायर की क्रूरता ने मानवता को पूरी तरह से शर्मसार कर दिया। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इस नरसंहार के जांच के लिए जो हंटर कमीशन बनाया, उस हंटर कमीशन ने पूरी तरीके से इस नरसंहार की लीपापोती करने का कार्य किया, जिसके पश्चात कांग्रेस ने अपनी एक गैर आधिकारिक कमेटी का निर्माण किया जिसे तहकीकात समिति कहा गया। उस तहकीकात समिति में जो रिपोर्ट लिखने का कार्य सौंपा गया था वो महात्मा गांधी को सौंपा गया था, तो इन्होंने ही रिपोर्ट लिखने का कार्य किया था। ठीक है, महात्मा गांधी भी हमारा उत्तर है। अब तहकीकात समिति की कुछ और बातों को हम समझ लें जो प्रश्न बनते हैं। तो इसके अध्यक्ष थे मदन मोहन मालवीय, यानी जो कांग्रेस ने जांच कमेटी बनाई थी जिसका नाम तहकीकात समिति था, उसके अध्यक्ष थे मदन मोहन मालवीय। अन्य सदस्यों में थे मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, अब्बास तैयबजी, पुपुल जयकर एवं महात्मा गांधी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ तो व्यक्ति हैं और दूसरी तरफ पुस्तकों का नाम लिखा हुआ है। पूछा यह जा रहा है कि इसमें से एक सुमेलित नहीं है। तो चलिए देखें, H C Bose, S C Bose, Indian struggle. ठीक है, तो ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा लिखी गई पुस्तक इंडियन स्ट्रगल, जिस पर ब्रिटिशों ने प्रतिबंध लगाने का कार्य किया। दूसरा, दादा भाई नौरोजी की प्रसिद्ध पुस्तक जिसने ड्रेन सिद्धांत को पूरी तरह से समझाने का कार्य किया, poverty and un British rule in India. Rajendra Prasad की किताब इंडिया डिवाइडेड और Frank Morris India from Curzon to Nehru and after, यही गलत है, शेष तीनों सही सुमेलित हैं। India from Curzon to Nehru and after पुस्तक को लिखने का काम दुर्गादास ने किया है, फ्रैंक मोरेस ने नहीं किया है। फ्रैंक मोरेस ने नेहरू ऑटोबायोग्राफी लिखा है। ठीक है, तो डी हमारा उत्तर है। चलिए आगे बढ़े। बीजी तिलक के सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने दया की वकालत की थी और कहा था, संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? रविंद्रनाथ टैगोर, मैक्स मूलर, बिपिन चंद्र पाल और विलियम जोन्स। तो बीजी तिलक के सजा के पश्चात दया की वकालत मैक्स मूलर ने की थी और कहा था कि संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है। तो लोकमान्य तिलक पर कुल तीन बार राजद्रोह का केस चला। जब उससे रिलेटेड प्रश्न आएगा तो उस पर हम विस्तार से डिस्कशन करेंगे। चलिए, कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज शब्द व्यक्त किया गया था? यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, ए बनारस अधिवेशन, बी कलकत्ता अधिवेशन, सी सूरत अधिवेशन और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कांग्रेस के मंच से प्रथम बार स्वराज शब्द का उल्लेख कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 की अध्यक्षता कर रहे दादा भाई नौरोजी ने किया। तो जो कलकत्ता में 1906 का अधिवेशन हुआ, बंगाल विभाजन 1905 के बाद, तो उसमें गरमपंथी ये चाहते थे कि उनमें से कोई कांग्रेस की अध्यक्षता करे। तो गरमपंथी अपना अध्यक्ष बनाना चाहते थे, नरमपंथी अपना अध्यक्ष बनाना चाहते थे। अंततः दादा भाई नौरोजी के नाम को नरमपंथियों ने आगे बढ़ाया और चूंकि सब लोग इनका सम्मान करते थे, अतः गरमपंथी भी इनके नाम को टाल नहीं सके। लेकिन गरमपंथियों ने अपने चार प्रस्ताव इस कलकत्ता के अधिवेशन में पारित कराने का कार्य किया। तो पहला प्रस्ताव तो था स्वदेशी का, दूसरा प्रस्ताव था बहिष्कार का, तीसरा प्रस्ताव था राष्ट्रीय शिक्षा नीति का और चौथा प्रस्ताव था स्वदेशी का। ठीक है, तो बी कलकत्ता अधिवेशन 1906। अगला, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही घटनाओं का सही कालानुक्रम पता कर कीजिए। तो कालानुक्रम के प्रश्न खूब देखने को मिलेंगे, तो एकदम डेट बाय डेट भले ही आपको न याद हो, लेकिन मोटे तौर पर आपको दिमाग में ये रखना चाहिए कि कौन सा घटनाक्रम कब हुआ, नहीं तो इस तरह के प्रश्न आ जाएंगे। ठीक है, तो बीजी तिलक का निधन, एक अधिनियम के रूप में रोलेट विधेयक का पास होना, जलियांवाला बाग नरसंहार, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन। देखिए सबसे पहले तो एक अधिनियम के रूप में रोलेट विधेयक का पास होना, ठीक है, फरवरी 1919। उसके पश्चात जलियांवाला बाग नरसंहार, बहसी जनरल डायर ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी। तो ये हुआ 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन। ठीक है, उसके पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने उसी अमृतसर में अपना अधिवेशन किया दिसंबर 1919 में, और फाइनली लोकमान्य तिलक का निधन 1 अगस्त 1920 को हुआ। तो सबसे पहला घटनाक्रम था रोलेट विधेयक का पास होना, तो दो सबसे पहले, उसके बाद तीन, तो दो तीन, फिर चार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन और सबसे बाद में बीजी तिलक का निधन। तो ए हमारा उत्तर है। तो 44 का जो हमारा उत्तर है वो है ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपनी फांसी से पूर्व निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से एक ने पीने हेतु दिए गए दूध को अस्वीकार कर दिया और कहा, अब मैं केवल अपनी मां का दूध लूंगा। तो अब मैं केवल अपनी मां का दूध पीऊंगा। A Rajguru, B Ashfaqulla Khan, C Ramprasad Bismil और डी भगत सिंह। तो ये वक्तव्य रामप्रसाद बिस्मिल का है, जिन्हें काकोरी षड्यंत्र केस के मामले में गोरखपुर जेल में फांसी दी गई। ठीक है, चलिए, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ को सांत्वना पुरस्कार कहा था? A S C Bose, B Ellen Campbell Johnson, C B G Horniman और डी सरोजनी नायडू। तो सांत्वना पुरस्कार महात्मा गांधी के लाभ को कहने का काम किया था एलेन कैम्पबेल जॉनसन, जो कि एक अमेरिकी पत्रकार था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो सूची एक में व्यक्ति हैं और सूची दो में उनके द्वारा किए गए कार्य हैं। तो पहला विनोबा भावे, बीजी तिलक, अरुणा आसफ अली, सरोजिनी नायडू, होम रूल आंदोलन, व्यक्ति सत्याग्रह, धरसना रेड और भारत छोड़ो आंदोलन। तो विनोबा भावे हम जानते हैं पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे, प्रथम यही थे। बीजी तिलक को हम जानते हैं इनके होम रूल आंदोलन के लिए। अरुणा आसफ अली का नाम प्रसिद्ध हो गया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ग्वालियर टैंक मैदान में कांग्रेस का झंडा फहराने को लेकर। और सरोजनी नायडू ने बहुत साहसिक कार्य किया था धरसना रेड का, जो धरसना का नमक कारखाना था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उस पर अटैक किया गया था। तो ये सरोजनी नायडू। तो ऐसे में ए का टू। अब यहां पर देखिए, अगर आपको विनोबा भावे व्यक्तिगत सत्याग्रह पता है केवल इतना, तो आप इस प्रश्न का उत्तर आपको मिल जाएगा, क्योंकि ए का टू केवल और केवल ए में है, बाकी कहीं नहीं है। आप देख लीजिए, तो केवल इतना पता हो जाए तो भी आप इस उत्तर तक पहुंच सकते हैं। तो विनोबा भावे व्यक्तिगत सत्याग्रह ए का टू, बी का one BG Tilak home rule, C का फोर अरुणा आसफ अली भारत छोड़ो आंदोलन, और डी का थ्री सरोजनी नायडू धरसना रेड। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ था? A Acharya Narendra Dev, B Govind Ballabh Pant, C Chandrabhanu Gupt और मोतीलाल नेहरू। तो काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु गोविंद बल्लभ पंत की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। तो कुल 29 लोगों पर मुकदमा चलाया गया था, जिसमें चार लोगों को फांसी की सजा मिली: रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह खान, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी। इस प्रश्न से रिलेटेड एक प्रश्न और है कि ये तो बचाव के लिए समिति जो गठित की गई थी उसके अध्यक्ष थे गोविंद बल्लभ पंत, लेकिन सरकार की तरफ से जो इन क्रांतिकारियों के विरुद्ध मुकदमा लड़ने का कार्य किया उसका नाम था पंडित जगत नारायण मुल्ला। ठीक है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, पंडित जगत नारायण मुल्ला वो सरकार का वकील था। अगला, the man who divided India पुस्तक के लेखक थे। तो the man who divided India पुस्तक के लेखक कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद, राजेंद्र प्रसाद, रफीक जकारिया और लेरी कॉलिंस और डोमिनिक लापियरे। तो the man who divided India पुस्तक के लेखक थे रफीक जकारिया। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने जो पुस्तक लिखी उसका नाम था इंडिया विंस फ्रीडम और राजेंद्र प्रसाद ने जो पुस्तक लिखी उसका नाम था इंडिया डिवाइडेड। और लेरी कॉलिंस और डोमिनिक लापियरे ने जो पुस्तक लिखी उसका नाम था फ्रीडम एट मिडनाइट। ठीक है, तो रफीक जकारिया हमारा उत्तर है सी। अगला, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना? A S C Bose, B Pattabhi Sitaramayya, Sardar Vallabh Bhai Patel और डी सरदार किशन सिंह। तो देखिए, जो कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ जिसमें गांधी इरविन समझौते की पुष्टि की गई, तो गांधी इरविन समझौता जब हो रहा था तो महात्मा गांधी के ऊपर भगत सिंह और साथियों के बचाव को लेकर के बहुत दबाव डाला गया था कि ऐसे समय में जब लॉर्ड इरविन स्वयं महात्मा गांधी से समझौता करना चाहता है और ये चाहता है कि कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में भाग ले, तो ऐसे समय में उसके ऊपर दबाव डाला जा सकता है और भगत सिंह को बचाया जा सकता है। इसको लेकर के बहुत बात हो रही थी और बहुत दबाव था महात्मा गांधी पर। और इसके साथ ही साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोक करके कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी, ये बात भी बहुत लोगों को पसंद नहीं आ रही थी। और दोनों बातें हुई, मतलब भगत सिंह के बचाव के मुद्दे पर महात्मा गांधी ने क्या बात किया वो तो एक अलग विषय है, लेकिन उन्होंने आंदोलन को रोक करके गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने का निर्णय लिया और अंततः भगत सिंह को फांसी हुई है, एंड रिजल्ट तो वही रहा। तो ऐसे में जब कराची अधिवेशन में नेताजी सुभाष चंद्र ने बोस ने देखा कि सारी बातें गांधी जी की मान ली गई, तो उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा ये है। ठीक है, तो ये कहने का कार्य एस सी बोस ने किया। ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अगला, निम्नलिखित में से किसने 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदा संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया? Doctor Kitchlew, B Purushottam Das Tandon, C Jawaharlal Nehru और डी जीबी पंत। तो 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने। तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू बहुत दुखी थे। ये वही डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू हैं जिन्हें जलियांवाला बाग हत्याकांड के पहले ब्रिटिश सरकार द्वारा डॉक्टर सत्यपाल के साथ गिरफ्तार किया गया था। दो लोग गिरफ्तार हुए थे, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, और इन दोनों लोगों की रिहाई के मुद्दे पर जलियांवाला बाग में हजारों लोग एकत्रित हुए थे। तो डॉक्टर किचलू ने यह कहा कि अंत में संप्रदायवाद जीत गया और राष्ट्रवाद हार गया, राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण हो गया। ठीक है, ये अब विभाजन से लेकर के जो भारत का विभाजन हुआ उस पे किसने क्या-क्या कहा यह भी पूछा जा सकता है, और थोड़ा सा हम विभाजन की परिस्थितियों को भी समझ लेंगे इन लोगों के, के विचारों से। तो सरदार पटेल ने कहा कि हमने यह महसूस किया कि अगर हमने विभाजन को स्वीकार नहीं किया तो भारत छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित होकर नष्ट हो जाएगा। मेरे एक वर्ष के अनुभव से मुझे ज्ञात हुआ कि जिस रास्ते पर हम जा रहे थे वो हमें विनाश की तरफ ले जा रहा था। ऐसा करने पर एक नहीं कई पाकिस्तान होते, हमारे प्रत्येक कार्यालय में एक पाकिस्तान की शाखा होती। गांधी जी ने कहा अगर कांग्रेस विभाजन मंजूर करेगी तो उसे मेरी लाश पर करना पड़ेगा, जब तक मैं जिंदा हूं भारत के विभाजन पर कभी राजी नहीं होऊंगा। ये जो गांधी जी ने वक्तव्य दिया था इसने लाखों हिंदुओं की जान को खतरे में डाला, यह स्पष्ट है। क्योंकि सबने क्या कहा, कहा महात्मा गांधी की लोकप्रियता देखिए, उनके शब्द ही करोड़ों लोगों के लिए आदेश होते थे उस समय, और उन्होंने क्या कहा कि अगर कांग्रेस विभाजन मंजूर करेगी तो मेरी लाश पे करना पड़ेगा। और ऐसे में समय रहते जो क्षेत्र भारत के पाकिस्तान बने, यानी पश्चिमी पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान से समय रहते बहुत सारे हिंदू निकल नहीं पाए, क्योंकि उन्हें लगा कि महात्मा गांधी ने यह बात कहा है और ऐसे में विभाजन होने वाला नहीं है। और अंततः गांधी जी जीवित रहे, विभाजन हो गया। हालांकि उस, उनमें उनका कोई वश नहीं था, लेकिन इनके वक्तव्य का परिणाम क्या हुआ यह मैं आपको बताना चाहता हूं। फिर समय रहते नहीं निकले तो लाखों हिंदू काटे गए, आप जानते ही हैं। जिन्ना ने क्या कहा, मैंने अपने सचिव तथा उसके टाइपराइटर की सहायता से मुसलमानों के लिए पाकिस्तान प्राप्त कर लिया है। ये सबसे बड़ा झूठ है। जो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया बंगाल में और जिसके पश्चात पूरे देश में दंगा भड़का, पूर्वी बंगाल में नोआखली में बहुत बड़ा दंगा हुआ, उसने अंततः मजबूर कर दिया कांग्रेस को। और जो कांग्रेस और लीग की सरकार चली, यहां पे लिखा है ना मेरे एक वर्ष के अनुभव से, उससे पता चल गया कि स्थिति बहुत भयावह है। अब सोच लीजिए कि जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हमने अपने सर दर्द से बचाव करने के लिए अपनी गर्दन कटवा ली। अब सोचिए वो सर दर्द कैसा रहा होगा जिसको रोकने के लिए कोई व्यक्ति कहे कि मेरा गर्दन काट दो, मेरा सर इतना दर्द हो रहा है कि अब मेरी गर्दन काट दो और इसे मुझे मुक्ति दे दो। ठीक है, चलिए और थोड़ा सा बात करते हैं। तो 14 जून को कांग्रेस महासमिति की बैठक में माउंटबेटन योजना को स्वीकार कर लिया गया। माउंटबेटन योजना का स्वीकार करने का मतलब विभाजन की योजना को स्वीकार कर लिया गया। तो गोविंद बल्लभ पंत ने विभाजन प्रस्ताव को पेश किया और अबुल कलाम आजाद ने इसका समर्थन किया। ये दोनों प्रश्न हैं, किसने प्रस्तुत किया? तो गोविंद बल्लभ पंत ने। किसने स्वीकार किया? अबुल कलाम आजाद ने। क्या कहा गोविंद बल्लभ पंत ने? 3 जून की योजना यानी माउंटबेटन योजना, 3 जून की योजना की स्वीकृति ही देश के स्वराज और स्वाधीनता पाने का एकमात्र मार्ग है। आज हमारे पास दो मार्ग हैं, या तो हम माउंटबेटन योजना को स्वीकार करें या फिर आत्महत्या करें। सोचिए क्या स्थिति थी, बड़े डिटेल में हमने हर स्थिति को समझा हुआ है क्लास में, लेकिन यहां सेंटेंस देखिए, या तो हम माउंटबेटन योजना को स्वीकार करें या फिर आत्महत्या करें। तो ये मजबूरी में ही हुआ था, किसी का मन नहीं था। कैबिनेट मिशन योजना के समूहों और निर्भर केंद्रों से ये योजना बहुत अच्छी है। तो कैबिनेट मिशन प्लान में समूहों की जो व्यवस्था थी वो भी हम आगे जा, जा करके समझेंगे, तो आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ, आ जाएगा कि इन नेताओं को लगा कि एक छोटा सा क्षेत्र भारत का दे करके इन परेशानियों से अगर बचा जा सकता है तो अब ये कर लेना ही उचित होगा, क्योंकि कैबिनेट मिशन प्लान तो और भी अलग तरह का था, वो परमानेंट घाव बना रह जाता। ठीक है, अबुल कलाम आजाद ने क्या कहा, इन्होंने ही समर्थन किया था, हालांकि ये भी विरोधी थे, लेकिन अंततः अब इनको भी करना पड़ा। तो कांग्रेस कार्य समिति का ये फैसला सही नहीं है, लेकिन कांग्रेस के पास कोई दूसरा रास्ता था ही नहीं, तो ये करना मजबूरी ही थी। चलिए, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ व्यक्ति और दूसरी तरफ उनकी पुस्तक। भगत सिंह, सचिंद्रनाथ सान्याल, लाला रामशरण दास, भगवती चरण बोहरा। तो Bhagwati Charan Vohra, the philosophy of Bam, Bam का दर्शन, ये पुस्तक भगवती चरण बोहरा ने लिखने का कार्य किया।
Lala Ram Saran Das the dream land Sachindra Nath Sanyal ने बंदी जीवन लिखा और दी इंडियन सोशियोलॉजिस्ट को श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लिखा था, भगत सिंह ने नहीं लिखा था। भगत सिंह की पुस्तक का नाम Why I am an Atheist है, ठीक है। तो ये श्याम जी कृष्ण वर्मा ने लिखा द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट। तो ऐसे में ए हमारा उत्तर है, तो 52 का उत्तर हमारा ए है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नई दिल्ली में उन्नीस सौ सैंतालीस में आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में निम्नलिखित में से किसने विभाजन के प्रस्ताव का समर्थन किया था? देखिए वही प्रश्न आ गया। गोविंद बल्लभ पंत, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जेबी कृपलानी, अबुल कलाम आजाद, ठीक है। तो तिरपन का जो हमारा उत्तर है वो है डी, अबुल कलाम आजाद। चलिए, भारतीय स्वतंत्रता विधेयक को राजकीय स्वीकृति प्राप्त हुई थी, कब हुई थी? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, 19 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, 20 जुलाई, 21 जुलाई। तो भारतीय स्वतंत्रता विधेयक को राजकीय स्वीकृति मिली थी 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। तो देखिए माउंट बेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को आई, इसीलिए इसे 3 जून की योजना भी कहते हैं और विभाजन की योजना भी कहते हैं। तो 14 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस ने माउंटबेटन योजना को स्वीकार कर लिया। 10 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को मुस्लिम लीग ने इस योजना को स्वीकार कर लिया। तो अब बात पक्की हो गई। अब ऐसे में ब्रिटिशर्स फ्री हैं कि अब भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम लाएं। तो 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को विधेयक ब्रिटिश संसद में पेश हुआ और दोनों सदनों से पारित होकर के 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को यह अधिनियम बन गया ब्रिटिश संप्रभु के हस्ताक्षर से। कहा जाता है कि ब्रिटेन के संसदीय इतिहास में इतना महत्वपूर्ण बिल इतना जल्दी कभी पारित नहीं हुआ है। तो इतनी हड़बड़ी में थे अंग्रेज भारत से जाने के लिए, स्थिति इतनी बिगड़ चुकी थी, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, तो कहा गया कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत और पाकिस्तान नामक दो डोमिनियन स्थापित किए जाएंगे। पाकिस्तान डोमिनियन में शामिल होगा पूर्वी बंगाल, पश्चिमी Punjab, Sindh, NWFP North West Frontier Province और बलूचिस्तान, और असम का सिलहट जिला पूर्वी बंगाल का हिस्सा होगा, ठीक है। देसी रियासतों को यह अधिकार होगा कि वे चाहें तो भारत या पाकिस्तान से जुड़ सकते हैं या फिर स्वतंत्र रह सकती हैं, ठीक है। चलिए अब 2014 में जो प्रश्न पूछे गए थे वो समाप्त हो गए। बहुत अधिक प्रश्न पूछा गया था, कुल 22, ठीक है। चलिए अब UPPCS प्री 2015 के प्रश्न को देखते हैं। 15 में दो प्रश्न हुआ, पहला पेपर कैंसिल हो गया तो फिर री EXAM हो गया, तो हमने कैंसिल को भी नहीं छोड़ा, देख लेते हैं भाई प्रश्न है हमारे काम का ही है, ठीक है। चलिए, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारिक एकाधिकार को खो दिया। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर्ड, 1813 के चार्टर्ड, 1833 के चार्टर्ड, अठारह के चार्टर्ड। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारिक एकाधिकार को खो दिया 1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा। तो जो व्यापारिक का एकाधिकार था व्यापार का, उस अधिकारिता को तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1813 के अधिनियम में ही खो दिया था। 1813 के अधिनियम ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार समाप्त होता है सिवाय दो वस्तुओं के, एक चाय का व्यापार और दूसरा चीन का व्यापार। इसे भी 1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो 1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चाय के व्यापारिक एकाधिकार को भी समाप्त कर दिया गया। अब यहां पर आप देख रहे हैं चार्टर्ड एक्ट 1833, यहां ब्रैकेट में लिखा है सेंट हेलेना एक्ट 1833। तो सेंट हेलेना एक्ट 1833 इसे क्यों कहा जाता है, ये कमेंट करके आप लोग बताएंगे। तो आइए जल्दी से समझ लें 1833 के चार्टर्ड एक्ट को। प्रश्न आते जाएंगे, इसी तरह से एक एक एक्ट को हम रिवाइज करेंगे। ठीक है, तो 1833 का एक्ट, तो बंगाल के गवर्नर जनरल को अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। प्रथम कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। अब क्या हुआ, पूरी तरह से केंद्रीयकरण को प्रारंभ किया गया। तो भारत के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत में असीमित विधायी शक्तियां प्राप्त हो गई। मद्रास और बंबई के गवर्नरों ने अपनी ताकत खो दी, उनकी विधायी शक्तियां भी छीन ली गई। कंपनी का व्यापारिक अधिकार पूर्ण रूपेण समाप्त हो गया, चाय और चीन व्यापार भी समाप्त हो गया। भारत की परिषद में चार सदस्य, पहले तीन हमेशा उपस्थित और चौथा केवल कानून बनाते समय, तो चार सदस्य हो गए, चौथा तभी आएगा सदस्य जब कानून बनेगा। भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध तथा सुधारने की भावना से लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग का गठन किया गया। भारत में दास प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया। ठीक है, तो ये सारी चीजें हुई। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो मोतीलाल नेहरू, नेहरू रिपोर्ट, तो ये तो सुमेलित है। एम के गांधी चंपारण आंदोलन, निश्चित रूप से ये भी सुमेलित है। S C Bose forward bloc, तो कांग्रेस अध्यक्ष पद से उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा देने के बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की, यह भी सही है। एम ए जिन्ना खिलाफत आंदोलन, असल में यह गलत है। खिलाफत आंदोलन असहयोग आंदोलन के साथ भारत में चला। खिलाफत आंदोलन का मुख्य मुद्दा यह था कि जो आटोमन साम्राज्य के शासक हैं, जिन्हें पूरी दुनिया के मुसलमान अपना धार्मिक और राजनीतिक नेता मानते थे और उन्हें खलीफा कहते थे। खलीफा अर्थात अल्लाह का पृथ्वी पर छाया, यानी वो अल्लाह का प्रतिनिधि है। तो अंग्रेजों ने प्रथम विश्व युद्ध में बुरी तरीके से आटोमन साम्राज्य को धो डाला था और आटोमन साम्राज्य की रक्षा हो, खलीफा की रक्षा हो, खिलाफत की रक्षा हो, इसके लिए भारत में एक आंदोलन चला जिसे हम खिलाफत आंदोलन के नाम से जानते हैं। और इस आंदोलन के जो रीढ़ के हड्डी थे जिन्होंने इसे प्रारंभ किया वो थे अली बंधु, दो भाई, एक शौकत अली और दूसरे मोहम्मद अली। महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन को हिंदू मुस्लिम एकता के लिए एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो अगले सौ वर्ष तक नहीं आने वाला था, तो उन्होंने खिलाफत के समर्थन की घोषणा कर दी। तब उस समय जिन्ना ने गांधी को यह कहा था कि मुल्ला और मौलवियों और धर्म के हिसाब से राजनीति को लेकर के आगे मत बढ़िए, नहीं तो बहुत परेशानी होगी। उस समय जिन्ना एक सेकुलर लीडर थे, तो उन्होंने गांधी जी को मना किया ये काम करने से, ठीक है। तो एम के जिन्ना खिलाफत आंदोलन से नहीं संबंधित थे, अली बंधु शौकत अली और मोहम्मद अली इससे संबंधित थे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे A Dadabhai Naoroji, B Surendranath Banerjee, C Vyomesh Chandra Banerjee और डी ए ओ ह्यूम। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। तो सी हमारा उत्तर है। ये एक आसान प्रश्न था। यहाँ पे कांग्रेस की स्थापना से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिए गए हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप पढ़ सकते हैं। हम डिस्कस करेंगे कांग्रेस के जो पहले चार अधिवेशन हुए उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों को। इसी तरह से जिस प्रकार से प्रश्न आते जाएगा उसी तरह से हम कांग्रेस के अन्य अधिवेशनों को एक क्रम से देखते जाएंगे, ठीक है। तो कांग्रेस के पहले अधिवेशन की हम बात करें तो ये हुआ अठारह सौ पचासी में। कहाँ पे हुआ? तो बंबई में हुआ, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुआ, ठीक है। किसने अध्यक्षता की? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया। महासचिव कौन था? तो ए ओ ह्यूम थे। एक तथ्य यह है कि ए ओ ह्यूम कांग्रेस के संस्थापक थे, लेकिन इन्होंने कभी कांग्रेस की अध्यक्षता नहीं की, ठीक है। तो इस अधिवेशन में कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। यह भी पूछा जाता है कि कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया, तो कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। और इस अधिवेशन में कांग्रेस के उद्देश्यों को तय किया गया, कांग्रेस का क्या उद्देश्य होगा। प्रमुख सदस्य जिन्होंने भाग लिया तो दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, दीनशाह, एदलजी वाचा, काशीनाथ तेलंग और बी राघवाचारी।
दूसरा जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ वो 1886 में हुआ, ये कलकत्ता में हुआ। तो पहला अधिवेशन बंबई प्रेसिडेंसी, दूसरा कलकत्ता प्रेसिडेंसी में हुआ। किसने अध्यक्षता की? तो दादा भाई नौरोजी ने अध्यक्षता की। तो कुल कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो 434, तो 72 से सीधे 434 हो गए, तो एक लंबी छलांग। क्या महत्वपूर्ण तथ्य है? तो कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। इसके अलावा क्या हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में इंडियन एसोसिएशन का विलय हो गया, ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस का जो संगठन इंडियन एसोसिएशन, एओ ह्यूम के साथ साथ सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस को कांग्रेस का प्रमुख वास्तुकार माना जाता है। तृतीय अधिवेशन हुआ अठारह सौ सतासी में, कहाँ हुआ? मद्रास प्रेसिडेंसी में। तो पहला बंबई, दूसरा कलकत्ता, तीसरा मद्रास। किसने अध्यक्षता की? तो बदरुद्दीन तैयब जी। कुल कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो 607 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। तथ्य क्या है महत्वपूर्ण? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष। तो पहले हिंदू, फिर पारसी, अब मुस्लिम अध्यक्ष। चौथा अधिवेशन कहाँ हुआ? इलाहाबाद में हुआ। कि किसने अध्यक्षता की? जॉर्ज यूल ने किया। क्या महत्वपूर्ण तथ्य? तो 1248 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, प्रथम अंग्रेज और प्रथम ईसाई अध्यक्ष, ठीक है। तो ये जॉर्ज यूल पहला कांग्रेस का अंग्रेज अध्यक्ष था और प्रथम ईसाई भी अध्यक्ष था, ठीक है। भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड डफरिन द्वारा कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संस्था या प्रवक्ता कहा गया। कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से जुलाई अठारह सौ नवासी में विलियम डिग्बी की अध्यक्षता में ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। इसने इंडिया नामक पत्र निकाला। ये सब प्रीवियस ईयर में प्रश्न पूछे जा चुके हैं, हम अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए ये एक टफ क्वेश्चन है, इसमें जो तथ्य पूछे जा रहे हैं हो सकता है उसमें उससे आप परिचित ही ना हो, ठीक है। तो ऐसे में आपको प्रश्न देखकर घबराना नहीं चाहिए, बल्कि अच्छे से प्रश्न को पढ़ना चाहिए। हो सकता है कि आपको विक्टोरिया षड्यंत्र, लाहौर षड्यंत्र न पता हो, लेकिन फिर भी आप इसका उत्तर निकाल लेंगे। तो आइए देखें। तो हावड़ा षड्यंत्र प्रकरण 1910, विक्टोरिया षड्यंत्र प्रकरण 1914, लाहौर षड्यंत्र प्रकरण 1916 और 1930। अब ये बहुत फेमस नहीं है, आप लोगों में से अधिकतर लोगों ने इसके बारे में नहीं पढ़ा होगा, लेकिन काकोरी षड्यंत्र प्रकरण सब जानता है। ये 1924 यही गलत है, कौन सुमेलित नहीं है, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो काकोरी षड्यंत्र केस ये 9 अगस्त 1925 है, ठीक है, जिसे अब उत्तर प्रदेश की सरकार ने इसका नाम बदल दिया है। काकोरी ट्रेन डकैती या लूट, उसकी जगह काकोरी ट्रेन एक्शन, ठीक है। तो लखनऊ के पास काकोरी में ट्रेन को रोका गया और ब्रिटिश खजाने को लूटा गया। ठीक है, तो काकोरी षड्यंत्र केस 1924 नहीं 1925। चलिए अगला, निम्नलिखित में से किसने Indian society of oriental art की स्थापना की? ए निहार रंजन रे ने, बी नीरेंद्र मोहन मुखर्जी ने, सी अविंद्र नाथ टैगोर ने और डी बारिंद्र कुमार घोष ने। तो निम्नलिखित में से Indian society of oriental art की स्थापना अवनींद्र नाथ टैगोर ने की। ठीक है, 1907 में। तो सी हमारा उत्तर है। अगला, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? पहला एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ चौरासी, तो ये तो सुमेलित ही है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे 1804, ये भी सही सुमेलित है। Royal Asiatic Society of Great Britain 1813, असल में ये सही सुमेलित नहीं है, 1813 नहीं 1823 है। ठीक है, 1823। इसके बाद land holder society of Bengal 1844, ये भी गलत है। लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना 1838 में हुई, तो सी और डी दोनों के दोनों गलत हैं। ठीक है, तो royal Asiatic society of Britain 1823 और land holder society of Bengal 1838। पूछा जा रहा है सुमेलित नहीं है, तो दोनों सुमेलित नहीं है, तो ऐसे में हमारा उत्तर होगा सी और डी दोनों। ठीक है, अब आइए बात कर लें लैंड होल्डर सोसाइटी के बारे में। तो लैंड होल्डर सोसाइटी द्वारिकानाथ टैगोर द्वारा स्थापित थी। ये जमींदारों के हितों के लिए बनाई गई संस्था थी, लेकिन इसे भारत का प्रथम राजनीतिक संगठन माना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। 1905 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था उड़ीसा में, बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में। तो 1904 में अभिनव भारत की स्थापना विनायक दामोदर सावरकर ने किया था। असल में 1899 में एक संगठन था मित्र मेला, ये गुप्त संगठन था, इसी को अभिनव भारत के रूप में परिवर्तित किया गया। ठीक है, तो महाराष्ट्र नासिक में ये हुआ। तो डी हमारा इकसठ का उत्तर है। चलिए, तो आइए अभिनव भारत के बारे में हम थोड़ी बात कर लें। तो विनायक दामोदर सावरकर द्वारा 1899 में स्थापित मित्र मेला ही वर्ष 1904 में एक गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो गया। 1906 में बी डी सावरकर लंदन चले गए तथा इसी वर्ष उन्होंने लंदन में अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना की, तो 1906 में हुआ। इसी संगठन के एक सदस्य अनंत लक्ष्मण कन्हारे ने नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन को गोली मारी थी। इस हत्याकांड के आरोपी कन्हारे, कृष्णाजी गोपाल कर्वे तथा विनायक देशपांडे को 19 अप्रैल 1911 को फांसी की सजा दी गई। सावरकर को लंदन से गिरफ्तार कर नासिक लाया गया तथा सैंतीस अन्य व्यक्तियों के साथ नासिक षड्यंत्र केस चला, जिसमें उनको आजीवन कारावास की सजा दी गई।
अगला, निम्नलिखित में से कौन the problems of the Far East नामक पुस्तक के लेखक हैं? लॉरेंस, कर्जन, चर्चिल, लिट्टन। तो the problems of the Far East नामक पुस्तक का लेखक लॉर्ड कर्जन है। लॉर्ड कर्जन भारत का सर्वाधिक अलोकप्रिय गवर्नर जनरल, जिसके समय में बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ। ये जो पुस्तक है the problem of the Far East, ये चीन, जापान, कोरिया इस विषय पर आधारित है। इसे लॉर्ड कर्जन ने लिखा है। अगला, लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में किसमें महात्मा गांधी उपस्थित थे? प्रथम में, द्वितीय में, तृतीय में और उपरोक्त में से किसी में नहीं। तो लंदन में जो गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया, किसी निर्णय के न निकलने के कारण वो तीन अलग अलग बैठकों में खिंच गया। तो गोलमेज सम्मेलन एक ही था, लेकिन उसकी बैठक तीन बार हुई। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन का कांग्रेस ने बहिष्कार किया, लेकिन गांधी इरविन समझौते के बाद महात्मा गांधी गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने के लिए उन्होंने हामी भर दी। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी ने अपनी भागीदारी की। एक प्रश्न पूछा जाता है कि महात्मा गांधी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने के लिए किस जहाज से गए थे, तो उस जहाज का नाम था एस एस राजपूताना। यह भी पूछा जाता है कि गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी जब लंदन गए तो वो कहाँ ठहरे, तो वो किंग्सले हॉल में ठहरे। ठीक है, तो लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में महात्मा गांधी उपस्थित थे। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में। तो यहां पर एक टाइमलाइन दी गई है और इस टाइमलाइन के माध्यम से गोलमेज सम्मेलन से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को भी हम समझेंगे और गांधी इरविन पैक्ट को भी समझ लेंगे। ठीक है, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन पूरे जोर पर चल रहा है। गांधी जी समेत नब्बे हजार से अधिक सत्याग्रही गिरफ्तार कर लिए गए हैं। कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया है। प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया है ब्रिटिश सरकार ने। सैकड़ों लोग आंदोलन में मारे गए हैं, हजारों लोग घायल हुए हैं। इसी बीच साइमन कमीशन रिपोर्ट और संवैधानिक मुद्दे पर चर्चा हेतु लंदन में गोल मेज सम्मेलन का प्रारंभ किया गया। तो नवंबर 1930 से जनवरी 1931 के दौरान प्रथम गोल मेज सम्मेलन लंदन में आयोजित हुआ। कांग्रेस ने क्या किया? कांग्रेस ने इसका बहिष्कार कर दिया। लेकिन मुस्लिम लीग, उदारवादियों, हिंदू महासभा, दलित वर्ग, सिख, देसी रियासतों ने इसमें भाग लिया। डॉक्टर अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। अब जब कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार कर दिया तो अंग्रेजों को समझ आ गया कि जब कांग्रेस ही गोलमेज सम्मेलन में नहीं आएगी तो भारत के संवैधानिक स्थिति संवैधानिक प्रगति की बात बिना कांग्रेस के हो ही नहीं सकती है, क्योंकि उस समय कांग्रेस इतनी बड़ी संस्था थी कि कांग्रेस ही भारत थी। तो ऐसे में यह हुआ कि किसी भी प्रकार से कांग्रेस को मनाओ और उसको गोलमेज सम्मेलन में लेकर के आओ। तो ऐसे में गांधी इरविन के बीच एक समझौता हुआ मार्च 1931 में, जिसे हम गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जानते हैं। इसमें क्या समझौता हुआ? तो गांधी जी ने कहा कि सभी राजनीतिक कैदी को रिहा कर दो, विभिन्न प्रकार के जुर्माने की वसूली को स्थगित कर दो, इरविन से नमक बनाने की अनुमति दे दो, आपातकालीन अध्यादेश वापस ले लो, पुलिस ने जो ज्यादतियां की है जनता के साथ उसकी जांच कराओ, जो दोषी है उसे सजा दो, भगत सिंह तथा उनके साथियों की फांसी की सजा माफ हो। अब इसको लेकर के सही है कि ये क्या है। सविनय अवज्ञा आंदोलन, तो इतनी बातें तो महात्मा गांधी ने मांगी, लेकिन इरविन ने क्या मांगा गांधी जी से? तो कहा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दीजिए। और क्या मांगा? कांग्रेस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेगी, इस पर हस्ताक्षर करिए। तो इसके बाद कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ 1931 में, गांधी इरविन समझौते को मंजूरी दी गई। पहली बार कांग्रेस द्वारा मौलिक अधिकार और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम से संबद्ध प्रस्ताव पारित हुए और पहली बार पूर्ण स्वराज को परिभाषित किया गया कि पूर्ण स्वराज का अर्थ क्या है। इसी सम्मेलन को गांधी जी की लोकप्रियता की चरम पराकाष्ठा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने किया। अब इसके बाद जब ये हो गया, कांग्रेस ने पुष्टि कर दी गांधी इरविन समझौता की, तो सितंबर 1931 दिसंबर 1931 के दौरान जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुआ उसमें कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने भाग लिया। लेकिन गांधी जी जब वहां गए तो वहां पे बात क्या हो रही थी? तो स्वराज के मुद्दे पर कोई बात नहीं, कांग्रेस भारत की एकमात्र राजनीतिक संस्था है या नहीं इस पर प्रश्न हो, दलितों को अल्पसंख्यक का दर्जा हो या न हो, यहां अंबेडकर बनाम गांधी हो गया। उसके बाद बिना किसी ठोस निर्णय के द्वितीय गोलमेज सम्मेलन समाप्त हो गया, गांधी जी भारत लौटे और आंदोलन पुनः प्रारंभ हो गया, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो स्थगित किया गया था। उसके बाद बड़े पैमाने पर गांधी जी सभी सभी छोटे बड़े नेता को गिरफ्तार किया गया कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को ठंडा कर दिया जाए। नवंबर दिसंबर 1932 के बीच तृतीय गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया, कांग्रेस ने हिस्सा इसमें नहीं लिया और अप्रैल 1934 में सविनय अवज्ञा आंदोलन को भी वापस ले लिया गया। अब प्रश्न मेरा आपसे ये है कि इस सम्मेलन को गोल मेज सम्मेलन क्यों कहा गया, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्यों कहा गया, इसके पीछे क्या आशय था? ठीक है, ये कमेंट करके आप बताएंगे, हम लोग आगे बढ़ेंगे। बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथनांक आधारित है ए चुआर विद्रोह पर, बी रंगपुर तथा दिनाजपुर के विद्रोह पर, विष्णुपुर तथा वीरभूमि में हुए विद्रोह पर और डी सन्यासी विद्रोह पर। तो बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथनांक आधारित है सन्यासी विद्रोह पर। और हमारा जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, वो भी आनंद मठ में ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो सन्यासी विद्रोह डी। अब जल्दी से हम सन्यासी विद्रोह की बात करेंगे। तो भारत में अंग्रेजी राज के विरुद्ध हुए सबसे प्रारंभिक विद्रोहों में यह सबसे महत्वपूर्ण था। इस विद्रोह का तात्कालिक कारण था तीर्थ यात्रा पर लगाया गया कर। अब बहुत से इसके वर्जन है। इस विद्रोह का प्रभाव क्षेत्र था बंगाल। ये जो सन्यासी थे ये शंकराचार्य के अनुयायी थे तथा गिरी संप्रदाय से संबंधित थे। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित पुस्तक आनंद मठ की विषय वस्तु इसी सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। प्रारंभ में इस विद्रोह को दबाने का श्रेय वारेन हेस्टिंग को दिया जाता है। अब हमने सन्यासी विद्रोह देख लिया तो फकीर विद्रोह भी देख लेते हैं। तो ये मूलतः एक धार्मिक विद्रोह था जो मुसलमान फकीरों द्वारा किया गया था। इस विद्रोह के प्रमुख नेता मजमून शाह और चिराग अली थे। इस विद्रोह का प्रभाव क्षेत्र बंगाल था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष थे A Acharya Narendra Dev, B Swami Sahajanand Saraswati, C Bankim Mukherjee और डी जयप्रकाश नारायण। तो अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष थे स्वामी सहजानंद सरस्वती। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में लखनऊ में की गई थी, ठीक है। तो अखिल भारतीय किसान सभा से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लें। तो बिहार किसान सभा, आंध्र प्रांतीय किसान सभा तथा किसान संघ को मिलाकर 1936 में अखिल भारतीय किसान संगठन बना, जिसे अखिल भारतीय किसान सभा का नाम दिया गया। पहला अखिल भारतीय सम्मेलन 11 अप्रैल 1936 को लखनऊ में आयोजित हुआ। स्वामी सहजानंद सरस्वती सम्मेलन के अध्यक्ष थे तथा एनजी रंगा महासचिव चुने गए थे। एनजी रंगा से जुड़ा हुआ बहुत प्रश्न आया है। इस सम्मेलन को जवाहरलाल नेहरू ने भी संबोधित किया। इस सम्मेलन में 1 सितंबर 1936 को किसान दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया। अगला, विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था। कब? 1872 में, 1890 में, 1893 में और 1901 में। तो हम जानते हैं विवेकानंद ने शिकागो अमेरिका में 1893 में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में भाग लिया था और अपनी चमत्कारिक वाणी से सबको मंत्रमुग्ध करने का कार्य किया और बहुत अधिक प्रतिष्ठा इन्होंने प्राप्त की और रातों रात इनकी शोहरत पूरे दुनिया में फैली, ठीक है। तो ये अठारह सौ तिरानवे में हुआ, ठीक है। अब स्वामी विवेकानंद से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और रामकृष्ण मिशन से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को हम देखेंगे, ठीक है। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई 7 मई अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा।
स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम नरेंद्रनाथ था, प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। इनके स्वामी थे रामकृष्ण परमहंस, इनका भी नाम पूछा गया है वास्तविक, तो इनका नाम था गदोधर चट्टोपाध्याय। स्वामी विवेकानंद ने 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लिया और व्याख्यान दिया। इनके द्वारा अठारह सौ छियानवे ईस्वी में न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना की गई। इन्होंने 1900 ईस्वी में पेरिस में धर्मों के इतिहास के सम्मेलन में भी भाग लिया। ठीक है, स्वामी विवेकानंद मूर्ति पूजा एवं बहुदेवतावाद का समर्थन करते थे। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है कि स्वामी विवेकानंद मूर्ति पूजा और बहुदेवतावाद का समर्थन किया। इनके उपदेशों का प्रचार प्रसार इनकी शिष्या सिस्टर निवेदिता, जो जिनका नाम वास्तविक था मार्गरेट नोबेल, ने किया। ठीक है, इन्होंने राजयोग, यह भी पूछा जाता है, इन्होंने राजयोग, कर्मयोग, ज्ञान योग एवं वेदांत फिलासफी जैसी पुस्तकों का संपादन किया। इन्हें 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की? ए नागपुर अधिवेशन, बी गया अधिवेशन, सी कलकत्ता अधिवेशन, डी लखनऊ अधिवेशन। तो अपनी स्थापना के समय से ही 1885 से ही जो कांग्रेस का लक्ष्य था वो ब्रिटिश भारत में उसकी सभी गतिविधियां संचालित होती थी, देसी रियासतों में नहीं। आप सभी को पता है कि 1947 से पहले का भारत असल में दो तरह का भारत था। एक जो ब्रिटिशों के द्वारा प्रत्यक्ष नियंत्रित होता था, जिसे हम ब्रिटिश भारत कहते थे, और एक क्षेत्र था जिस पर राजा शासन करते थे, जिसे हम देसी रियासतें कहते थे, नेटिव स्टेट्स या प्रिंसली स्टेट, राजाओं के राज्य। तो प्रिंसली स्टेट्स में कांग्रेस की कोई गतिविधि नहीं थी, सारी गतिविधि ब्रिटिश राज के विरुद्ध थी। लेकिन फिर यह महसूस किया गया कि हमें प्रांतों, जो देसी रियासतें हैं, उनके अंदर भी काम करना चाहिए। तो पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति की घोषणा कांग्रेस ने नागपुर के अधिवेशन 1920 में जो आयोजित हुआ उसमें घोषित किया। ठीक है, चलिए अब कुछ महत्वपूर्ण जो अधिवेशन है कांग्रेस के वो भी हम देख लेते हैं, प्रश्न है। लेकिन सबसे पहले नागपुर अधिवेशन, तो ये 1920 में हुआ। कौन अध्यक्ष था? श्री सी विजय राघव चेरियार। क्या क्या हुआ? तो कांग्रेस के संविधान में परिवर्तन किया गया तथा असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया। कांग्रेस द्वारा पहली बार देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की गई। और क्या हुआ? प्रांतीय कांग्रेस समितियों का गठन भाषाई आधार पर किया गया।
अब हम देखें 1917 का जो अधिवेशन था वो इस लिए महत्वपूर्ण था कि पहली बार कोई महिला कांग्रेस की अध्यक्षा बनी, तो एनी बेसेंट कांग्रेस की अध्यक्षता बनी। 1919 का जो अमृतसर अधिवेशन हुआ उसकी अध्यक्षता पंडित मोतीलाल नेहरू ने किया। ये कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया। ये देखिए इस तरीके से हम लोग सारी चीजों को पढ़ते हैं क्लास में। देखिए ये प्रश्न पूछा गया, कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया। 1920 में कलकत्ता विशेष अधिवेशन, लाला लाजपत राय इसके अध्यक्ष रहे। तो लाला लाजपत राय एकमात्र गरमपंथी यानी लाल बाल पाल में से ये लाला लाजपत राय ऐसे रहे जिन्हें कांग्रेस की अध्यक्षता मिली। तो लिखा है गरम दल के प्रतिनिधि कांग्रेस के अध्यक्ष बने। 1924 वेलगांव का अधिवेशन महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की। क्या महत्वपूर्ण है इसमें? प्रथम और अंतिम बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने गांधी जी, ठीक है। 1925 में कानपुर में अधिवेशन हुआ, सरोजनी नायडू अध्यक्ष बनी। क्या महत्वपूर्ण था? तो प्रथम भारतीय महिला सरोजनी नायडू थी जो कांग्रेस की अध्यक्षा बनी। 1929 का लाहौर अधिवेशन, अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। क्या हुआ? तो पूर्ण स्वराज की मांग की गई, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। राजा राम मोहन राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? A Surendranath Banerjee, B R C Dutt, C Dadabhai Naoroji और डी गोखले। तो राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान यह वक्तव्य दादा भाई नौरोजी ने दिया था। तो सी हमारा उत्तर है। तो 2015 का जो कैंसिल हो गया था एग्जाम, उसके प्रश्न हमने देख लिए। अब जो 2015 का री एग्जाम था उसके प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? A Zeenat Mahal, B Nana Sahib, C Hazrat Mahal और डी तात्या टोपे। तो लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था हजरत महल ने। तो हजरत महल ने अपने पुत्र बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित करके अठारह सौ सत्तावन के दौरान अवध से बगावत की बागडोर को संभाला था। जीनत महल बहादुर शाह जफर की पत्नी, नाना साहब पेशवा के पुत्र जिन्होंने कि कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को चलाया, और तात्या टोपे जिन्होंने लक्ष्मीबाई के साथ भी और नाना साहब के साथ भी कार्य किया, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से हमने पूरे अठारह सौ सत्तावन का जो घटनाक्रम था उसको समझा हुआ है। तो हमने लिखा है अवध विद्रोह की ओर क्या हुआ, तो लखनऊ के सिपाहियों का विद्रोह, बिरजिस कादिर को नवाब घोषित करके बेगम हजरत महल ने मोर्चा खोला।
जून अठारह सत्तावन तक संपूर्ण अवध में विद्रोह का विस्तार, उसी तरह से कानपुर विद्रोह की ओर, उसी तरीके से झांसी में रानी की हुंकार, ठीक है। मैं थोड़ा हट जाता हूं, आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो केंद्र कौन सा रहा, विद्रोह की तिथि क्या थी, क्रांतिकारी कौन था और उन्मूलनकर्ता कौन था, तो ये प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए ये चार्ट बेहद इंपॉर्टेंट है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? ए मंदिरों में भ्रष्टाचार, बी हिंसा, राजनीतिक नेताओं की गिरफ्तारी और डी सांप्रदायिकता। तो 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध था। सी आर दास ने भी इस आंदोलन को अपना समर्थन प्रदान किया था। अगला, सोमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का क्या नाम है? भारतीय बोल्शेविक दल, क्रांतिकारी साम्यवादी दल, बोल्शेविक लेनिनिस्ट दल, अतिवादी लोकतांत्रिक दल। अतिवादी लोकतांत्रिक दल कितना अच्छा नाम है। तो क्रांतिकारी साम्यवादी दल, सोमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का नाम था क्रांतिकारी साम्यवादी दल, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अपना अध्यक्ष चुना? कलकत्ता अधिवेशन, गया अधिवेशन, इलाहाबाद अधिवेशन, लखनऊ अधिवेशन। तो कलकत्ता अधिवेशन 1917 में पहली बार कांग्रेस की अध्यक्षता एक महिला को मिली जिनका नाम था एनी बेसेंट। और 1925 का जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ उसमें प्रथम भारतीय महिला ने अध्यक्षता किया जिनका नाम था सरोजिनी नायडू। तो कांग्रेस से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहां पर दिए गए हैं, जैसे कांग्रेस की स्थापना के समय लॉर्ड डफरिन भारत का वाइसराय और गवर्नर जनरल था। इससे जुड़ा एक प्रश्न पूछा जाता है, यही कहता था कि कांग्रेस सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की जनप्रतिनिधित्व वाली संस्था है। बंबई के रूप में लॉर्ड विलिंगटन ने कांग्रेस के बंबई अधिवेशन 1915 में भाग लिया था बंबई के गवर्नर के रूप में, ठीक है। उसके 1926 में आयोजित कांग्रेस के गुवाहाटी अधिवेशन में सभी कांग्रेसियों को खद्दर पहनना अनिवार्य कर दिया गया था। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। 1937 में कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन कांग्रेस का पहला अधिवेशन था जो गांव में आयोजित किया गया था। इसके अलावा हम जानते हैं एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, उसके बाद तीसरी जो महिला अध्यक्षा थी उनका नाम था नेली सेन गुप्त, ठीक है। ये तृतीय महिला अध्यक्षा थी और दूसरी भारतीय महिला अध्यक्षा थी। इन्होंने 1933 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की।
नेली सेनगुप्त कौन थी? तो ये एक ब्रिटिश महिला थी जिन्होंने एक बंगाली भारतीय जतेंद्र मोहन सेनगुप्त से विवाह किया था। तो 1933 के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष वास्तव में मदन मोहन मालवीय जी चुने गए थे, लेकिन वो जेल में थे, तो नेली सेनगुप्त को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया। ठीक है, 1930, 35, 41, 45 के मध्य कांग्रेस अधिवेशन आयोजित नहीं किए गए। इसी तरह से सारे तथ्य यहां पे हैं। ठीक है, चलिए, लोकहितवादी उपनाम से किसे जाना जाता था? A Gopal Hari Deshmukh, B Mahadev Govind Ranade, C Jyotiba Phule, Bal Gangadhar Tilak. आसान प्रश्न है, लोकहितवादी उपनाम से गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता था, जो कि महाराष्ट्र के प्रसिद्ध समाज सुधारक थे। ये हमारा उत्तर है। अगला, कामागाटा मारू क्या था? ए औद्योगिक केंद्र, बी एक बंदरगाह, सी एक जहाज और डी सेना की टुकड़ी। तो कामागाटा मारू एक जापानी जहाज था। सी हमारा उत्तर है। आइए कामागाटा मारू के बारे में पढ़ें। तो कामागाटा मारू एक जापानी जहाज था जिसे पंजाब के गुरुदत्त सिंह ने किराए पर लिया था। इस जहाज में कुल तीन सौ छिहत्तर भारतीय सवार थे, जिनका ब्रेकअप है, ऐसे भी प्रश्न पूछा गया है। तो 27 मुसलमान थे, 12 हिंदू थे और सबसे अधिक 337 सिख इसमें सवार थे। और हांगकांग से ये वैंकूवर यानी कनाडा जा रहे थे। 23 मई 1914 को ये लोग कनाडा पहुंचे, लेकिन कनाडा के ब्रिटिश अधिकारियों ने इनको जहाज से उतरने की इजाजत नहीं दी। तो इन्होंने एक कमेटी का गठन किया, शोर कमेटी या तटीय कमेटी गठित की, जिसमें थे हुसैन रहीम, सोहनलाल पाठक और बलवंत सिंह। ठीक है, लेकिन सब कुछ करने के बाद भी इन्हें कनाडा में उतरने नहीं दिया गया और जहाज को सीधे कलकत्ता भेज दिया गया। जब कलकत्ता जहाज पहुंचा बजबज बंदरगाह पर तो पुलिस और यात्रियों में झड़प हुई, जिसमें 18 यात्री मारे गए। तो कामागाटा मारू एक जापानी जहाज था। अगला, 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया गया था किसके द्वारा? ए सर पेथिक लॉरेंस द्वारा, बी लॉर्ड लिन लिथगो द्वारा, लॉर्ड वेवेल द्वारा, सर जॉन साइमन द्वारा। तो 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया गया था सर पेथिक लॉरेंस द्वारा। ठीक है, तो 75 का हमारा उत्तर है ए। आइए कैबिनेट मिशन प्लान के बारे में चर्चा करें। तो द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद नवगठित जो सरकार थी, विंस्टन चर्चिल जो भारत विद्रोही, भारत विरोधी था और जिसने अंग्रेजों को द्वितीय विश्व युद्ध में विजय दिलाई थी, उसकी सरकार चली गई और नई सरकार बनी क्लीमेंट एटली के नेतृत्व में। तो 1946 को कैबिनेट मिशन की घोषणा की गई इस नई सरकार के द्वारा। इस तीन सदस्यीय मिशन के अध्यक्ष थे भारत सचिव लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, अन्य दो सदस्य थे बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष सर स्टेफोर्ड क्रिप्स और नौसेना प्रमुख एबी अलेक्जेंडर। 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंचा। कैबिनेट मिशन क्यों आया था? तो वो दो बातों को तय करने आया था। पहला, शांतिपूर्ण तरीके से भारत को किस प्रकार से सत्ता का हस्तांतरण हो जाए, और दूसरा, संविधान सभा तथा अंतरिम सरकार का निर्माण किस प्रकार से हो। ये दो मुद्दे कैबिनेट मिशन को तय करने थे। कैबिनेट मिशन भारत के विभिन्न नेताओं से मिला, अंततः कोई निष्कर्ष नहीं निकल करके आया। तो गांधी जी ने कैबिनेट मिशन से कहा कि आप अपनी बात रखिए, क्योंकि कांग्रेस का कहना था कि हमें एक मजबूत केंद्र चाहिए और मुस्लिम लीग ये चाहती थी कि एक ढीला ढाला कमजोर केंद्र चाहिए। तो अंततः कैबिनेट मिशन ने अपनी घोषणा की, अपना प्रस्ताव दिया। ठीक है, तो 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की। ठीक है, तो केंद्र में एक संघीय प्रणाली की सरकार होगी जिसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांत और देसी रियासतें दोनों सम्मिलित होंगे। तो ब्रिटिश भारत और देसी रियासत दोनों होंगे। केंद्र के अधीन होगा विदेश संचार, मुद्रा, रक्षा और शेष सभी विषय प्रांतों के अधीन होंगे। ब्रिटिश भारतीय प्रांतों का तीन समूहों में विभाजन होगा। तो ये तीन समूह क्या थे? तो समूह ए, इसमें क्या था? तो एनडब्ल्यूएफपी सिंध और पंजाब, ये समूह क्या था? मुस्लिम बाहुल्य था। समूह बी बंगाल और असम, ये क्या था? यहां भी मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र था। और समूह सी शेष सभी मध्य व दक्षिण प्रांत जो हिंदू बाहुल्य थे। ठीक है, तो किस तरह की व्यवस्था की बात हो रही है? तो ये बात कहा जा रहा है कि एक केंद्र होगा, ठीक है, उसके नीचे तीन समूह होंगे, समूह ए, समूह बी, समूह सी। अभी कैसी व्यवस्था है? तो एक केंद्र की सरकार है, उसके नीचे राज्यों की सरकार है। लेकिन यहां क्या कहा जा रहा है कि एक केंद्र होगा, उसके नीचे समूह होंगे, समूह ए, समूह बी, समूह सी, और इन समूहों में क्या होगा? इन समूहों में प्रांत होंगे। जैसे समूह ए में है सिंध, एक एक का नाम मैं लिखता हूं, पंजाब, एनडब्ल्यूएफबी। समूह बी में क्या है? बंगाल और असम है। समूह सी में क्या है? तो शेष सभी, इन दोनों को छोड़ के, समूह ए और बी को छोड़कर। ठीक है, तो अब समझिए कि पहले केंद्र होगा, फिर समूह होंगे, फिर उनके अंदर प्रांत होंगे।
और 10 वर्ष के बाद इन प्रांतों को यह आजादी होगी कि वो अपने समूह का बदलाव कर लें, यानी कि एनडब्ल्यूएफपी सिंध और पंजाब में से कोई समूह बी में जाना चाहे बंगाल और असम के साथ तो जा सकता है, कोई समूह बी से असम अगर पंजाब में जाना चाहता है तो जा सकता है। यानी कुल मिलाकर के कैबिनेट मिशन प्लान में यह तो कहा गया कि मुस्लिम लीग के पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी गई प्रत्यक्ष रूप से, लेकिन यह मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग को ही स्वीकार किया गया था, क्योंकि ये समूह, आप बताइए कि जो हिंदू बहुल समूह थे वो इनमें मिलेंगे, तो ऐसी विषय दे दिया गया कि ये समूह आपस में मिल जाए और केंद्र क्या है, बहुत कमजोर है, तो पहले केंद्र है, फिर समूह है और फिर प्रांत है। तो इस तरीके से समूह ए में कौन सा क्षेत्र रखा गया है, ये सब मुस्लिम बहुल NWFP, North West Frontier Province, Sindh और पंजाब, यही आज का पाकिस्तान है, हम जानते ही हैं। समूह बी में क्या रखा गया, बंगाल और असम, तो बंगाल आज का बांग्लादेश है, हम जानते हैं, पहले पूर्वी पाकिस्तान था, तो ये समूह इसी तरह से बनाए गए थे, ठीक है। अगला, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध था ए सांप्रदायिक समस्या से, बी डोमिनियन स्टेटस से, सी श्रमिक नेताओं से और डी अस्पृश्यता से। तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध था डोमिनियन स्टेटस से। तो लॉर्ड इरविन ने उन्नीस सौ उनतीस में इकतीस अक्टूबर को यह घोषणा की कि ब्रिटिश सरकार का जो उद्देश्य है वो भारत को डोमिनियन स्टेटस देना है, ठीक है। चलिए, गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर किसने संबोधित किया था? ए चर्चिल ने, बी एटली ने, सी माउंटबेटन ने और डी साइमन ने। तो गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर के माउंटबेटन ने संबोधित किया था। और आपको यह बताना है कि माउंटबेटन ने ऐसा गांधी जी के किस कार्य को देख करके कहा था कि Gandhi ji one man boundary force हैं। तो सी हमारा उत्तर है सतहत्तर का, ठीक है। तो इस प्रकार से 2014 से लेकर 2015 तक इसमें एक कैंसल्ड पेपर था, फिर री EXAM हुआ, तो कुल तीन पेपर से हमने डिस्कस किया Modern history से जो प्रश्न पूछे गए थे। मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगा, और अगर मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। मिलता हूँ इसी सीरीज के अगले भाग में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद।